नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब। किसान साथियों, आप अच्छे होंगे, ठीक होंगे, भगवान से कामना करते हैं, दुआ करते हैं, आप जहाँ भी रहें, स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, आपके काम में दिन दुगनी रात चुगनी उन्नति हो। परम पिता परमेश्वर से हमारी यही कामना है। किसान साथियों, मैं Amit Mahla फ्रॉम हरियाणा से। आज दिनांक 2 अक्टूबर 2022 है। कल हमने वीडियो जो बनाया था उसमें हमने बातचीत किया था फ़ीस अमृत के बारे में। काफ़ी किसान साथियों के जो सवाल जवाब थे उनको हमने दूर करने का काम किया और जो भी उनकी समस्याएं थी उनको पूरा करने का काम हमने किया। आने वाले समय में एक दो वीडियो हम और बनाएंगे फ़ीस अमृत के ऊपर, लेकिन उससे पहले हम अन्य विषयों के ऊपर आप लोगों के बीच में हाजिर होंगे, क्योंकि पिछले काफ़ी दिन से हम आप लोगों के बीच में वीडियो नहीं बना पाए थे, तो काफ़ी वीडियो हमारे बीच में और आपके बीच में अधूरे हैं, उनको हम जल्दी जल्दी पूरा करेंगे। आज हम बात करेंगे जो हमारे पूरे भारतवर्ष में फैली हुई एक भयंकर बीमारी जो हमारी गौ माताओं को ग्रसित हो रही है। काफ़ी गौ माताएं मर चुकी हैं। लम्पी बीमारी, जिसे त्वचा का रोग भी हम कह सकते हैं, फूडा फुंसी का रोग भी हम कह सकते हैं। इससे संबंधित माननीय डॉक्टर श्रीमान कृष्ण कुमार चंद्रा जी के द्वारा भी पहले आप लोगों को बता बता दिया जा चुका है। मेरे माध्यम से भी आप लोगों को बता दिया गया है कि आपको कैसे उपयोग करना है, कैसे इसके बीमारी से कंट्रोल आपको करना है। वो सारी चीज़ें आप लोगों के बीच में हमने ऑलरेडी जानकारी पहले दे भी चुके हैं। लेकिन आज काफ़ी किसान साथी हमारे बीच में पहले भी सवाल जवाब करते रहे हैं कि सर कोई ऐसा वीडियो जो लाभप्रद वीडियो हमें बनाइए जिसके परिणाम आपने लिए हों या आपके किसी साथी ने लिए हों। आज ऐसा वीडियो आप लोगों के बीच में मैं हाजिर करने जा रहा हूं। ये गौ माता मेरी खुद की गौ माता थी जो 18 अगस्त 2022 को इस रोग से ग्रसित हुई। रोग तो शायद पहले का था, लेकिन हमें 18 अगस्त 2022 को पता चला। हमने 19 अगस्त 2022 से इस गाय का ट्रीटमेंट शुरू किया, ना कि किसी डॉक्टर को बुलाकर, बल्कि हमने खुद किया। हमारा तरल OWDC जो माननीय डॉक्टर श्रीमान कृष्ण कुमार चंद्रा जी के मदर कल्चर से बनाया गया, उसका कंटिन्यू हमने गाय को पिलाने का काम किया। गाय को हमने पर डे 500 ml से लेकर 1000 ml तक भी पिलाया। मैंने मेरी गाय को 1000 ml तक पिलाया और ये सोच के पिलाया कि जो होगा वो देखा जाएगा। और हमारे ऊपर वाले ने हमें हमारी खूब सुनी। और दूसरा मैं कहना चाहूँगा कि खरा सोना है वेस्ट डीकम्पोजर, इस बात में कोई डाउट नहीं है।
धन्य है वो जिन्होंने इसको बनाया। रियल में आंखें भर आती हैं जब हम ऐसी चीज़ें याद करते हैं। ऐसी दवा नहीं बनी है मेरे प्रिय किसान साथियों, ऐसी दवा नहीं बनी है और शायद ना ही बने। मैंने गौ माता को कंटिन्यू 500 से 1000 एमएल पर डे हमने पिलाने का काम किया और उसके साथ साथ जिस तरह से हम अपने शरीर को तेल की तेल किसी भी तरह की मालिश करते हैं, इस तरह से मैंने तीन से चार बार मालिश करवाने का काम किया। किसान साथियों, मात्र बारह दिन में जो गाय पूर्ण रूप से इस रोग से ग्रसित हो चुकी थी, उसके वीडियो का पहला पार्ट आप देखिए और फिर वीडियो का दूसरा पार्ट आज देखिए आप। उस समय गाय कितनी परेशान थी और आज गाय कितनी शांत है। यानी इन चीज़ों से हमें यह पता चलता है कि बाहर जो भी बिक रहा है ना, वो हमारी गर्दनें काटी जा रही हैं। आज तरल वेस्ट डीकम्पोजर किसी नाम का मोहताज नहीं है मेरे प्रिय किसान साथियों। हमने खेती में इसका उपयोग किया और उसके इतने बेहतरीन परिणाम हमें मिले। धन्य है माननीय डॉक्टर श्रीमान कृष्ण कुमार चंद्रा जी आप। और मैं तो भगवान से कामना करूंगा कि हमारी उम्र भी आपको लग जाए। तो यानी सबसे जरूरी मेन चीज हमारे बीच में क्या रही, कुछ लोगों को इसका बेनिफिट ना मिलने का मुख्य रीजन क्या रहा? उसका मुख्य रीजन यह था कि नियमित रूप से हमने उसका उपयोग ही नहीं किया। अरे मेरे से वेस्ट डीकम्पोजर की बोतल मंगाने से सब, सब कुछ नहीं होता है, मंगाकर घर में रखने से कुछ नहीं होता है। उसका उपयोग कीजिए मेरे प्रिय साथियों, और कंटिन्यू उपयोग कीजिए। अगर आप उसका उपयोग करेंगे तो आपको बेनिफिट भी मिलेंगे, और इतने बेनिफिट मिलेंगे जिस पर आप विश्वास नहीं कर सकते। यानी जिस गाय ने सब कुछ खाना छोड़ दिया था, दूध देना छोड़ दिया था, आज वो गाय मात्र 10 से 12 दिन में खाने भी लग गई, स्वस्थ भी हो गई, दूध भी देने लगी। तो ये एक चमत्कार नहीं है तो क्या है? क्या मान सकते हैं हम इस चीज को? तो मेरे प्रिय साथियों, इस वीडियो को मैं ज़्यादा नहीं लंबा करूंगा। तो मैं बताना ये चाह रहा था कि जिन भी साथियों को, जिन भी साथियों की गौ माताएं अगर इस कंडीशन में हैं तो वो किसान साथी कंटिन्यू 500 एमएल से 1000 एमएल पर डे अपनी गायों को पिलाएं और उसके साथ साथ दिन में 3 से 4 बार उनको लेपन करें। ना मक्खी आएंगी और ना ही इस बीमारी को आगे वेस्ट डीकम्पोजर, तरल वेस्ट डीकम्पोजर बढ़ने देगा।
ना किसी डॉक्टर की ज़रूरत है, ना कहीं घूमने की ज़रूरत है। काफ़ी लोग कहते हैं हल्दी डाल दो, फलाना डाल दो, धिमका डाल दो, पता नहीं कितनी कितनी पोस्टें हम देखने को मिल रही हैं। उन गाय के घाव नहीं भर रहे और हमारे गांव के, हमारे गौ माता का घाव मात्र तीन दिन में भर गया। तो ये चमत्कार नहीं तो क्या है? तो साथियों, फिर भी इस वीडियो से संबंधित अगर कोई जानकारी आपको लेनी हो तो वीडियो पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप संपर्क करके ले सकते हैं। और मैं अपनी गौ माता का पहला वो वीडियो इसके साथ अटैच करूंगा जिस समय वो इस रोग से ग्रसित थी, और दूसरा लास्ट में वो वीडियो अटैच करूंगा जो आज स्वस्थ है। तो इसी के साथ मैं वीडियो को विराम दूंगा साथियों। और जिन भी साथियों को वेस्ट डीकम्पोजर, तरल वेस्ट डीकम्पोजर या export quality waste decomposer, food grade या enhaachar या आई ड्रॉप या फिश अमृत की अगर आवश्यकता हो तो वीडियो पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करके मंगवा सकते हैं। इसके अलावा कोई भी जानकारी इससे संबंधित अगर आपको लेनी हो तो वीडियो पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। तो इसी के साथ किसान साथियों नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।
साथियों नमस्कार। किसान साथियों, जो आप देख रहे हैं कि जो एक फूड़ी फोनसा की जो बीमारी, जो चर्म रोग पशुओं में लगातार आपको देखने को मिला है, आज ये हमारी खुद की गाय को ये स्थिति पैदा हो गई। आज दिनांक जो है वो उन्नीस आठ दो हज़ार बाईस है और हमने कल से इसको वेस्ट डीकम्पोजर लगाना स्टार्ट किया था। अब हम ये देखेंगे कि ये जो फुंसियाँ, जो फोड़े हैं, जो बन रहे हैं पशु को, ये हमारे वेस्ट डीकम्पोजर लगाने के बाद कितने दिन में ठीक होते हैं। ये पूरा आप देख रहे हैं, देखिए पूरा इनको हो गया है ये। ये देखिए, अब हम वेस्ट डीकम्पोजर लगातार इनको लेपन करेंगे और कितने दिन में ये ठीक होता है उसके बाद का आगे का वीडियो हम आप लोगों के बीच में शेयर करेंगे। धन्यवाद।
किसान साथियों नमस्कार, आप ठीक होंगे, अच्छे होंगे, भगवान से कामना करते हैं, दुआ करते हैं। किसान साथियों, जो मैंने पीछे एक वीडियो बनाया था जिसका पार्ट मैं इस वीडियो के लास्ट में भी डाल दूंगा। तो शुरुआती समय में आपने देखा था कि पूरा शरीर जो था वो, यानी जो हमारी फुड़ी फुंसा की जो समस्या है, त्वचा रोग से जो, जिसे लम्पी रोग हम बोलते हैं, वो हमारी इस गाय को हो गया था। आज दिनांक इकतीस आठ दो हज़ार बाईस है, जो हमने इसका ट्रीटमेंट जो उन्नीस आठ दो हज़ार बाईस को शुरू किया था, और आज देखिए आप, कोई भी किसी तरह का कोई भी समस्या जो लम्पी की थी वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है।
हमने केवल टू केवल ये मान के चलिए वेस्ट डीकम्पोजर इनको खूब पिलाया, जितना हम, हमसे पिलाया जाए 500 लीटर 500 एमएल या एक लीटर जितना भी सुबह शाम, और पूरे शरीर को लेपन वेस्ट डीकम्पोजर का किया, O W D C waste decomposer जो है उसका हमने इसके ऊपर किया और आज स्थिति आपके सामने है। लेकिन कंटिन्यू जो भी साथी इसको करेगा उसको बेनिफिट मिलेगा, ये नहीं कि एक दिन कर दिया, दो दिन कर दिया, उसके बाद छोड़ दिया। आज देखिए कितनी स्वस्थ है और इसके पहले पार्ट में आप देखेंगे तो इसकी कंडीशन आपको अलग दिखाई देगी और आज देखिए आप, ये देखिए। तो मैं इसका एक वीडियो और बनाऊंगा और उसमें आपको सारी डिटेल से मैं बताता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।